तो hello ji, welcome to TheTestingAcademy Hindi के अंदर। आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूँ जिसके अंदर है performance testing और उसके टाइप्स। सबसे पहले बता देता हूँ कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जनरली अगर आप फ्रेशर हो, क्यूए रोल में आना चाहते हो, मैनुअल टेस्टर हो, राइट, बहुत बार performance testing का क्वेश्चन ना लोगों से जरूर पूछ लिया जाता है। और डायरेक्टली वो performance testing का क्वेश्चन नहीं पूछते, वो ना रैंडम पूछेंगे एकदम से बीच में कि what is soak testing, what is spike testing, what is load testing, right. बीच में से performance testing का एक क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो इस, इस video के अंदर ना मैं आपको एग्जैक्टली सारी टेस्टिंग के बारे में जो performance testing में आती है ना, प्रॉपरली बच्चों की तरह समझाने वाला हूँ। इस video को अच्छे से एंड में देख लेना और ट्रस्ट मी इतने आसान तरीके से समझाऊंगा ना आपको एग्जाम्पल देके कि आपको रट जाएगा कि क्या बोलना है, ठीक है। चलो start करते हैं video पे। सबसे पहले एक ना ऑफिशियल डेफिनेशन देख लेते हैं। अगर आप ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन विकीपीडिया की पढ़ोगे ना, उस पर लिखा हुआ है भाई, in software quality performance testing is a general terms where practice is perform to determine how system will perform based on responsiveness and stability. यहाँ पे ना कंफ्यूज कर देते हैं, ये इतनी कॉम्प्लेक्स डेफिनेशन इन्होंने विकीपीडिया पे दी है। मैं आपको सिंपल वर्ड में बताता हूँ, दो वर्ड्स को याद रखो, तीन वर्ड्स इसमें यहाँ पे ना बहुत अच्छे से बताया। उन्होंने बोला स्टेबिलिटी और रिस्पॉन्स टाइम को हम नोट करेंगे जब कुछ लोड डाला जाए। स्टेबिलिटी और रिस्पॉन्स टाइम को नोट करेंगे जब हमने लोड डाला। अब यहाँ पे देखो, सिर्फ स्टेबिलिटी और रिस्पॉन्स टाइम को नोट करते हैं, लोड क्या क्या है वो चेंज करते हैं। इसी में सारी टाइप ऑफ टेस्टिंग को डिफरेंस हो जाता है। इतना ईजी चीज़ है और इतना कॉम्प्लेक्स वर्ड में लिखते हैं ये लोग, पता नहीं क्यों। चलो मैं आपको समझाता हूँ कि स्टेबिलिटी क्या है। अब ये स्टेबिलिटी क्या कह रहे हैं, स्टेबिलिटी का मतलब क्या है। स्टेबिलिटी की ऑफिशियल डेफिनेशन देखो क्या है, if application can continuously perform well within the acceptable period. फिर से कंफ्यूज कर दिया, बट इसका एग्जांपल सिंपल यही है कि स्टेबिलिटी हमें चेक करनी है कि भाई कितना लोगों को ये विथस्टैंड कर पा रहा है, कितने लोगों को ये हैंडल कर पा रहा है अच्छे से। मैंने एक software application बनाई, मान लो अमेजॉन डॉट कॉम बनाई है, क्या इस पे पचास लोग आते हैं एट ए टाइम, मान लो पाँच हज़ार लोग एक साथ पेमेंट कर रहे हैं, तो क्या ये स्टेबल है, क्या ये यूज़ कर पाते हैं लोग? इस चीज़ को चेक करना को कहते हैं स्टेबिलिटी। फिर हम चेक करते हैं कि क्या रिस्पॉन्स टाइम आता है, कि मान लो पचास लोग आ गए, ठीक है, अब सब जाके जाके प्रोडक्ट को बाय कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं, तो क्या वो पचास लोग अच्छे से खरीद पाएंगे और क्या रिस्पॉन्स टाइम आ रहा है। मतलब हर एक को रिस्पॉन्स टाइम क्या मतलब आ रहा है कि जैसे मैंने पेमेंट में क्रेडिट कार्ड डाल दिया तो मुझे रिस्पॉन्स आया कि भाई तीन सेकंड बाद पेमेंट सक्सेसफुल। क्या ये सबको सेम है, क्या ये बेसिकली तीन सेकंड ही है, क्या अगर पचास की जगह लोग सौ आ जाते हैं तो क्या रिस्पॉन्स टाइम चेंज होता है, वो चीज़ को नोट करना। फिर तीसरा कीवर्ड इन्होंने बोला कि नंबर ऑफ यूजर, जो कि लोड, अब लोड चेंज करेंगे हम, पचास का जो नंबर है ना उसको चेंज करेंगे, ठीक है। तो performance testing मतलब होता है इन्वेस्टिगेट करना, मेजर करना, वैलिडेट करना और वेरीफाई करना बहुत सारी चीज़ों को, जिसमें स्टेबिलिटी और रिस्पॉन्स को चेक करना जब हम डिफरेंट लोड डाल रहे हैं, ठीक है। अब इसके अंदर बहुत सारी types of testing है, यहाँ पे इसको अच्छे से समझ लेते हैं। ये डायग्राम आर्ट ऑफ टेस्टिंग का है, thanks a lot for that, बहुत अच्छा डायग्राम बनाया इन्होंने, बहुत अच्छे से समझाया, पर इसको एक बार तोड़ के मैं आपको अच्छे से समझा सकता हूँ जिससे आपको रट जाएगा कि performance testing क्या है। सबसे पहला है load testing. भाई load testing में सिंपल फंडा उन्होंने बोला है कि हम चेक करेंगे स्टेबिलिटी और रिस्पॉन्स, हम चेक करेंगे कि कितने यूजर ये विथस्टैंड कर पाता है और क्या रिस्पॉन्स देगा अगर मैं रेंज के अंदर यूजर डालूँ। अब अमेजोन ने ना आपको एक बोल दिया कि भाई अमेजोन में पाँच हज़ार यूज़र ही आ सकते हैं जो पेमेंट करें, और ऐसे मान लो एग्जाम्पल हाइपोथेटिकल हमने खुद की एक अमेजोन डॉट कॉम बनाई है, ठीक है।
तो मैं जो लोड दे रहा हूँ, जो मैं लोड डाल रहा हूँ, ऊपर से लोड नंबर ऑफ यूजर डाल रहा हूँ, राइट, वो सिर्फ फोर नाइन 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 डालूंगा और पाँच हज़ार बाहर के नहीं डालूंगा। और मैं चेक करूंगा कि भाई रिस्पॉन्स टाइम ठीक आ रहा है नहीं आ रहा, सब बढ़िया चल रहा है कि नहीं चल रहा, बस ये इसी को कहते हैं load testing. कौन सा टूल यूज़ करोगे? जे मीटर एक टूल है जो जनरली यूज़ होता है। जे मीटर का एक एग्जाम्पल भी मैं डाल दूंगा, इंग्लिश चैनल पर डाला हुआ है, वहाँ से आप यूज़ कर सकते हो, load testing आराम से हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे इंटरव्यू में बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है कि stress testing क्या है। load testing तो ठीक है समझ में आ गई, पर stress testing क्या है? Stress testing में सिर्फ हम इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि रिस्पॉन्स टाइम को चेक कर रहे हैं। रिस्पॉन्स टाइम का मतलब क्या है कि देखो भाई, हमने टेस्टिंग करनी start करी, हमने कहा कि performance testing है, ठीक है, हम चेक करेंगे। अब मैंने क्या किया, थोड़े से स्ट्रेस डाला, स्ट्रेस डाला सिस्टम को, मतलब हमें पता था कि पाँच हज़ार यूज़र को आराम से लोड टेस्ट करके चेक कर लिया हमने, रिस्पॉन्स टाइम आता है तीन सेकंड चार सेकंड, बढ़िया चलता है मस्त। पर हमने क्या किया, इक्यावन सौ यूज़र डाल दिए तो रिस्पॉन्स टाइम बढ़ गया। अब इसको चेक कर रहे हैं तो स्ट्रेस टेस्ट कहते हैं। फिर इक्यावन सौ से ज़्यादा डाले तो पाँच सेकंड ले रहा है, कभी छः सेकंड ले रहा है। फिर हमने सात हज़ार यूज़र डाले तो क्या वो दस सेकंड ले रहा है, रिस्पॉन्स टाइम वेरी कर रहा है। तो रिस्पॉन्स टाइम को देखना stress testing का पार्ट होता है। स्ट्रेस के अंदर हम उसको स्ट्रेस दे रहे हैं सिस्टम को, ज़्यादा यूज़र डाल डाल के, पर उसकी स्टेबिलिटी भी चेक कर रहे हैं, क्या वो स्टेबल है, और रिस्पॉन्सिबिलिटी और, और रिस्पॉन्स टाइम क्या आ रहा है वो भी चेक कर रहे हैं अच्छे से, ठीक है। दोनों चीज़ों को अच्छे से समझ में आ गया। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत लोग पूछते हैं सोक टेस्टिंग, सीधा एंड्योरेंस नहीं बोलेंगे वो कीवर्ड को, पता है क्या बोलेंगे, सोक टेस्टिंग। सोक टेस्टिंग कुछ भी नहीं है, हम ये चेक कर रहे हैं कि स्टेबिलिटी को चेक कर रहे हैं। अगर मैं फोर नाइन नाइन यूजर डालता हूँ, राइट, एक दस मिनट के लिए, तो क्या हो रहा है, तो क्या वो एंड्योरेंस है। जैसे एंड्योरेंस मतलब क्या होता है, जो बॉडी बिल्डर होते हैं उनकी एंड्योरेंस होती है कि भाई अगर मैं दो घंटे तक जिम कर सकता हूँ क्या, क्या मैं तीन घंटे तक, कुछ लोग होते हैं पंद्रह मिनट में डन हो जाते हैं, राइट, है मेरे से नहीं हो रही जिम, राइट, ऐसे ही उसको एंड्योरेंस चेक कहते हैं, राइट। तो अब हम स्टेबिलिटी चेक कर रहे हैं कि क्या ये एप्लीकेशन पेमेंट अच्छे से कर पा रही है। अगर मैंने four ninety nine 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 user ही दिए हैं दस मिनट के लिए, दस मिनट के लिए मैं देता रहा देता रहा देता रहा, क्या ये अच्छे से चल पाई? हाँ भाई चल पाई, राइट। तो एंड्योरेंस, हाँ जैसे चल स्प्रिंट में भागते हैं, राइट, तो जब मैं भागता था, राइट, एंड्योरेंस में, तो मैं दस किलोमीटर के बाद थक जाता हूँ, तो मेरी एंड्योरेंस उतनी है, राइट। अब जैसे कुछ लोग होते थे, मेरा दोस्त था राहुल, वो इक्कीस किलोमीटर तक भागता था, तो उसकी एंड्योरेंस हाई थी, राइट। तो क्या करता था कि इसी, इसी को समझने के लिए endurance testing है, जिसको हम सोक टेस्टिंग भी कहते हैं। स्टेबिलिटी को चेक कर रहे हैं, रिस्पॉन्स टाइम को चेक कर रहे हैं, पर हम एक टाइम पीरियड के लिए, टाइम पीरियड के लिए प्रॉपरली हम दे रहे हैं, ठीक है, कि लंबे टाइम के लिए कितना ये ले पाता है। तो हमें मान लो पता चल गया कि अमेजोन की वेबसाइट साठ मिनट तक अगर आप दोगे ना तो कोई दिक्कत नहीं है, तो ये endurance testing का पार्ट बन गया। और हमने नंबर लिख के performance testing में दे दिए कि अमेजोन की वेबसाइट पाँच हज़ार लोगों में साठ मिनट तक चलाओ या दो घंटे तक चलाओ, कोई दिक्कत नहीं है, endurance testing पास है, ऐसे फील के, ठीक है। अगला है भाई स्पाइक। अब स्पाइक का मतलब सिंपल ही है, स्पाइक जो वो चुभने वाले होते हैं ना, उसमें वो चेक करना कि स्पाइक डालना है, मतलब जैसे कि आप नॉर्मल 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 लोगे तो हर चीज़ बढ़िया चलती रहेगी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अमेजोन की वेबसाइट यूज़ करना चाहता हूँ, राइट, तो नॉर्मल नॉर्मल यूज़ करेंगे तो अच्छे से चलेगा। अब स्टेबिलिटी को चेक करेंगे और रिस्पॉन्स टाइम को चेक करेंगे। जब हमने एकदम से स्पाइक डाल दिया, फॉर एग्जाम्पल हमने वन मिनट के लिए तो फोर नाइन्टी नाइन यूजर आए, मस्त अमेजोन की वेबसाइट चल रही है, हा हा क्या रिस्पॉन्स टाइम आ रहा है तीन सेकंड का, सबको मस्त चल रही है। लेकिन एकदम से क्या हुआ कि ऑफर आ गया भाई, बारह बज गए रात के, ठीक है, बहुत लोगों को होगा बिग बिलियन डे आ जाता है और ग्रैंड फेस्टिवल अमेज़न में आ जाता है, राइट, ग्रैंड इंडियन फेस्टिवल आ गया, आठ हज़ार लोग आ गए बारह बजे, ठीक है, तो क्या नेक्स्ट टू थ्री मिनट हमारी एप्लीकेशन चल पा रही है, इसको कहते हैं स्पाइक टेस्ट को टेस्ट करना, ठीक है। इसमें भी रिस्पॉन्स टाइम को चेक करोगे, इसमें भी स्टेबिलिटी चेक करोगे, लोड जो है वो एकदम से स्पाइक की तरह मार दोगे। बारह बजे एकदम से इतने सारे लोग आठ हज़ार आ गए और उसके बाद क्या हुआ, पंद्रह मिनट बाद सारे नीचे चले गए, तो स्पाइक में फट तो नहीं गई एप्लीकेशन, उसी को चेक करना कहते हैं स्पाइक टेस्टिंग, ठीक है। वॉल्यूम टेस्टिंग बहुत जनरली जो है वो डेटाबेसेस में होती है। इसके अंदर आप क्या करोगे, इसको फ्लड टेस्टिंग भी कहते हैं, ठीक है। फ्लड क्या, जैसे कोई गाँव है वहाँ पे फ्लड आ जाता है एकदम से, तो क्या वो गाँव हैंडल कर पाता है, जनरली हैंडल नहीं कर पाता, राइट। पर डेटाबेस के लिए फ्लडिंग करते हैं, उसमें क्या करेंगे, बहुत सारा ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा डाल देंगे। मान लो जैसे टेस्टिंग अकेडमी है, तो जनरली मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ। टेस्टिंग अकेडमी में क्या हुआ कि मैंने डाल रखा था एक बहुत ही छोटा सिस्टम, पहले मैं प्रीवियसली यूज़ करता था एक L M S, learning management system. उसमें क्या था कि ठीक है वो दस जी बी बारह जी बी तक संभाल लेता था। फिर एकदम से क्या हुआ कि मैंने कोर्स लेना शुरू किया, बहुत सारी वीडियोस बनी, दो दो चार चार जी बी की बनी, जैसे मैं डालता था ट्रांसफर करता था तो फट जाता था, मतलब सर्वर अपलोड नहीं कर पाता था, डेटाबेस अच्छे से समझ नहीं पाता था, स्टेबिलिटी हैंडल हो जाती थी, रिस्पॉन्स टाइम बहुत बढ़ जाता था, बहुत गड़बड़ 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 चीज़ें होने हो जाती थी, ठीक है। तो यही टेस्ट को कहते हैं वॉल्यूम टेस्टिंग, जब आप huge amount of transfer data करते हो और डेटाबेस की कैपेसिटीज़ को चेक कर रहे हो कि भाई वो कर पाएगा नहीं कर पाएगा अच्छे से पूरे एक और चीज़ों को समझ। अब जो अगला क्वेश्चन आता है स्टेबिलिटी, इस पर बहुत क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। ऑफिशियल डेफिनेशन पढ़ोगे, ए टाइप ऑफ लोड टेस्ट जिसके अंदर मेजर कर रहे हैं हम एप्लीकेशन की स्टेबिलिटी, जिसमें हम स्केल अप करते हैं स्केल डाउन करते हैं। पर समझने का तरीका समझो आसान से, बहुत सिंपल है। मान लो मैंने अब पिछले पिछले एग्जाम्पल में आपको बताया कि जब एप्लीकेशन फोर नाइन्टी नाइन पे है तो वो तीन सेकंड का टाइम देती है, मस्त चलती है, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, अब इसमें स्केल अप करते जाएंगे, थोड़ा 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 बढ़ाता जाएंगे। फिर हमने इक्यावन सौ यूज़र करे, इक्यावन सौ यूज़र पे ठीक है पाँच से छः सेकंड का रिस्पॉन्स टाइम आ चुका, बढ़िया मिल गया हमें, ठीक है। अब मुझे ना पता चल गया सात हज़ार पाँच सौ लोगों पे रिस्पॉन्स टाइम टेन सेकंड के आसपास रहता है, लेकिन सात हज़ार निन्यानवे पे जो एप्लीकेशन है वो स्टेबल नहीं रही और वो क्रैश होना शुरू हो गई है। तो यहाँ पे हम एक चेक भी कर सकते हैं कि हाँ क्रैश टेस्ट होता है यहाँ पे, और इसकी स्केलेबिलिटी मतलब कहाँ तक स्केल कर पाते हैं हम इसको। तो अब मुझे पता चल गया कि ये सेवन नाइन नाइन पे हैंडल नहीं होती है, तो डेवलपर क्या करेगा कि और मशीन डालेगा, स्केलेबिलिटी चेक करेगा कि और मैं मशीन डालूँ, मैं इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज करूँ, मैं कोड में चेंज करूँ, मैं क्या चेंज करूँ जिससे कि मेरी एप्लीकेशन स्केल अप हो जाए। और अगर मैं स्केल अप करूँ, मैं नई मशीन्स डाल के चेक करूँ, तो क्या ये क्रैश तो नहीं हो रही, क्या ये और लोगों को हैंडल कर पा रही है, क्या मैं चार नई मशीन डाल दूँ तो क्या ये दस हज़ार लोगों को हैंडल कर पा रही है। उसको स्केलेबिलिटी चेक करते हैं, जिसके अंदर हम स्केल अप करेंगे, स्केल डाउन करके भी चेक करेंगे। आई होप आपको अच्छी लगी होगी वीडियो, जिसके अंदर सारे मैंने बहुत ही प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ बताए हैं। जेमीटर में इनको कैसे करना है, अगर ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, ऐसी वीडियो चाहिए कि जेमीटर में प्रमोद इसको कैसे करेंगे टेस्ट प्लान के तरीके, पार्ट टू लिख जाओ या फिर कमेंट में लिख के जाओ, सारे क्वेश्चंस को प्रॉपरली आंसर करूंगा। मिलता हूं अगली वीडियो के अंदर। आई होप अच्छी लगी होगी, लाइक और सब्सक्राइब कर जाना। मिलता हूं अगली वीडियो में, बाय।